तो देखिए, एक तरफ Kim Jong Un की बहन परमाणु हमले की धमकी दे रही है, वहीं दूसरी ओर अमेरिकी रिपोर्ट ने पूरी दुनिया की धड़कनें तेज कर दी हैं।
दावा तो यह किया जा रहा है कि नॉर्थ कोरिया की परमाणु साइट पर गतिविधियां तेज हो गई है।
सैटेलाइट तस्वीर के हवाले से दावा किया गया है कि तीन और सत्रह मार्च को साइट पर हलचल भी देखी गई।
और इसके साथ ही रिपोर्ट में कहा गया है कि नॉर्थ कोरिया सातवें परमाणु परीक्षण कर सकता है।
किम के परमाणु तहखाने में हलचल, सैटेलाइट तस्वीर में किम का प्लान कैद, परमाणु परीक्षण कर सकता है नॉर्थ कोरिया। एक तरफ रूस यूक्रेन के बीच जारी युद्ध का अंत होता नहीं दिख रहा है, लेकिन दूसरी तरफ उत्तर कोरिया ने पूरी दुनिया की टेंशन बढ़ा दी है। पहले तो Kim Jong Un लगातार missile परीक्षण कर रहे थे, लेकिन अब नॉर्थ कोरिया में परमाणु साइट पर हलचल तेज हो गई है। अमेरिकी थिंक टैंक के दावे के बाद Biden से लेकर जापान और दक्षिण कोरिया के होश फाख्ता हो गए हैं। दावा किया गया है कि उत्तर कोरिया के परमाणु साइट पर गतिविधियां देखी गई। अमेरिकी रिपोर्ट में दावा है कि Kim Jong Un के आदेश के बाद तीन और सत्रह मार्च को परमाणु साइट पर हलचल दिखी। दावा है कि नॉर्थ कोरिया सातवां परमाणु परीक्षण कर सकता है। अमेरिकी रिपोर्ट में बताया गया कि हलचल Kim Jong Un के उस आदेश के बाद तेज हुई है जब उन्होंने एटमी जखीरे को बढ़ाने के लिए न्यूक्लियर वॉरफेयर से जुड़े सामानों के उत्पादन को बढ़ाने का आदेश दिया था। हाल ही में उत्तर कोरिया ने नए छोटे परमाणु हथियारों को विकसित करने का काम भी शुरू किया। इसके साथ ही दक्षिण कोरिया और अमेरिका के संयुक्त सैन्य अभ्यासों की निंदा की थी। इसके बाद अब अमेरिकी रिपोर्ट में जो दावे किए गए हैं उसके मुताबिक सैटेलाइट तस्वीरों से पता चलता है कि योंगबियोन प्लांट में पांच मेगावाट का रिएक्टर चालू हो गया है। एक एक्सपेरिमेंटल लाइट वाटर रिएक्टर बनकर तैयार होने वाला है। रिएक्टर के पास एक सहायक इमारत का निर्माण शुरू हो गया है। रिएक्टर के कूलिंग सिस्टम से पानी के छोड़ने के सबूत मिले हैं। दावा किया जा रहा है कि रिएक्टर से परमाणु बम के लिए यूरेनियम तैयार हो रहा है। नॉर्थ कोरिया दो हज़ार सत्रह के बाद पहली बार परमाणु परीक्षण की तैयारी में है। हालांकि दक्षिण कोरिया और अमेरिका दो हज़ार बाईस की शुरुआत से ही दावा कर रहे हैं कि उत्तर कोरिया किसी भी समय परमाणु परीक्षण कर सकता है, लेकिन करीब सोलह महीने हो चुके हैं, फिर भी उत्तर कोरिया ने परमाणु परीक्षण नहीं किया। लेकिन मौजूदा हालात और लगातार उत्तर कोरिया के supreme leader Kim Jong Un और उनकी बहन किम यो जोंग की ओर से आ रही प्रतिक्रियाओं से आशंकाएं हैं कि उत्तर कोरिया कुछ भी कर सकता है।